हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं हूं अर्चना और आप सबका मेरे चैनल पे स्वागत है। और आज मैं बनाने जा रही हूं आलू मटर की सब्ज़ी और चावल के आटे की रोटी। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे मटर ली हूँ और मटर को मैं बॉईल कर ली थी, उसमें थोड़ा सा नमक डाल के और आलू को भी मैं बॉईल करके और उसे काट के रख ली हूँ। तो चलिए अब हम पहले सब्ज़ी बना लेंगे। तो मैं यहाँ पे पैन रख दी हूँ गर्म होने के लिए और अब हम डालेंगे उसमें तेल और ते, तेल गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें खड़े मसाले डालेंगे। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ जीरा, तेज पत्ते, लाल मिर्च और इन सबको हम भून लेंगे और खड़े मसाले भून जाए उसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ चॉप किया हुआ प्याज। और अब हमें प्याज को सॉफ्ट होने तक भून लेना है। और ये देखिए प्याज को भूनते हुए एक से दो मिनट हो गए हैं तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट। और अब हम फिर से सबको एक साथ भून लेंगे और अदरक लहसुन भून जाए थोड़ी देर उसके बाद हम डाल देंगे इसमें टमाटर। तो मैं यहाँ पे टमाटर पहले ही प्याज के साथ ही भून लेती हूँ ताकि प्याज और टमाटर अच्छे से गल जाए। अगर आपको ग्रेवी अच्छी बनानी हो तो आप इस तरीके से भी बना सकते हैं या फिर आप टमाटर और प्याज को पीस के भी डाल सकते हैं, उससे भी ग्रेवी अच्छी बनती है। और टमाटर डालने के बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ मसाले। तो मसाले में डाल रही हूँ एक चम्मच हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर। और अब मैं इसमें डाल दूँगी एक चम्मच, एक छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिससे सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आ जाता है। और अब हम सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे। और अभी मैं डाल रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच करीब गरम मसाला। और यहाँ पे साथ ही साथ अब मैं डाल दे रही हूँ इसमें नमक, ताकि प्याज टमाटर सब अच्छे से गल जाए। और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। और फिर से हम मसाले को भून लेंगे। और मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक से डेढ़ चम्मच करीब पानी, ताकि प्याज और टमाटर अच्छे से गल जाएँ। तो हम पानी डालने के बाद इसे लो फ्लेम पे आप चाहें तो ढक के भी पका सकते हैं। तो ये देखिए मसाले अच्छे से भून गए हैं। तो अब मैं डाल दे रही हूँ आलू। और आलू डालने के बाद ही हम मटर भी डाल देंगे। और अब हम दोनों चीज़ों को मसाले के साथ फिर से एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे, ताकि आलू और मटर भी मसाले के साथ अच्छे से भून जाए।
आलू और मटर को भूनते हुए भी एक से दो मिनट हो गए हैं तो अब मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ पानी। और पानी आप अपने हिसाब से डालें, आपको ग्रेवी कितनी बनानी है। तो अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी बनानी हो तो आप पानी ज़्यादा डाल दें। तो मैं यहाँ पे टोटल डेढ़ गिलास डाली थी पानी अपनी सब्ज़ी के लिए। और पानी डालने के बाद अब हम इसे ढक के पका लेंगे। और ये देखिए सब्ज़ी लगभग तैयार हो गई है। और आलू मटर तो पहले से ही पके थे तो हमें इन दोनों को ज़्यादा नहीं पकाना था, बस हमें इसे ग्रेवी के साथ अच्छे से थोड़ी देर के लिए पका लेना था। ये देखिए सब्ज़ी तैयार हो गई है। तो अब हम ऊपर से इसमें धनिया की पत्ती डाल देंगे और हम कर देंगे गैस को बंद। और अब हम बनाएँगे चावल के आटे से रोटी। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले कढ़ाई में पानी गर्म कर रही हूँ। तो मैं यहाँ पे डेढ़ कप पानी गर्म कर रही हूँ और हम गर्म पानी से ही चावल के आटे को लगाएँगे। अगर हम ठंडा पानी से लगाएँगे तो रोटी अच्छी नहीं बनेगी। तो मैं यहाँ पे पहले पानी गर्म कर रही हूँ और उसी में डाल दे रही हूँ एक चम्मच नमक। और पानी में जब बॉयल आ जाए तो उसके बाद हम इसमें डालेंगे आटे को। ये देखिए पानी में बॉयल आना शुरू हो गया है। तो मैं यहाँ पे ली हूँ एक कप आटा, जिसे मैं पानी डाली थी उसी से आटा भी ली हूँ। मैं एक कप आटे के लिए डेढ़ कप पानी का इस्तेमाल की थी। आप थोड़ा सा कम भी डालेंगे तब भी हो जाएगा, क्योंकि मैं डेढ़ कप डाली थी, मुझे थोड़ा सा गीला सा लगा था तो मैं एक चम्मच और डाली थी इसमें चावल के आटा। सिर्फ एक से एक चम्मच ही डाली थी, लेकिन उतने में परफेक्ट हो गया था। तो आप थोड़ा सा कम डाल दें या फिर उतने में भी हो जाएगा। और बस हमें इसी तरह अच्छे से मिक्स करते रहना है और आटा डालने के बाद ही गैस को बंद कर दें या फिर इसे लो फ्लेम पे थोड़ी देर के लिए मिक्स कर लें। और बस हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे ढक के हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि चावल का आटा ठंडा हो जाए। और ये देखिए आटा ठंडा हो गया है और इसे थोड़ा सा मिक्स करते हुए बन रहा है, लेकिन तब भी हाथ जल रहा था मेरा। लेकिन इसी टाइम पे मिक्स करना ज़रूरी है, तभी आटा सॉफ्ट होगा। और आटे को मैं अच्छे से मिक्स कर ली हूँ और आटा ठंडा भी हो गया है। तो चलिए हम अब रोटियाँ बना लेते हैं। तो रोटी बनाने के लिए हम सबसे पहले छोटा सा गोला ले लेंगे। तो आप गोला आप अपने हिसाब से लें, आपको रोटी कितनी छोटी बनानी हो या बड़ी बनानी हो तो आप उस हिसाब से आटे का गोला ले लें और उसके अच्छे से गोल कर लेंगे। और उसमें हम थोड़ा सा लगा लेंगे सूखा आटा, जैसे कि हम नॉर्मल गेहूँ के आटे से भी रोटी बनाते हैं उस तरीके से हम थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे। और अब इसे हम बेल लेंगे आराम आराम से।
और हम इसे नॉर्मल रोटी जो बनाते हैं गेहूँ के आटे से, उसे थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे, बिल्कुल पतला नहीं करेंगे, नहीं तो ये रोटियाँ बीच से फट जाएँगी। वैसे तो ये फट नहीं रही थी क्योंकि मैं पानी को बॉईल करके फिर आटा लगाई थी, तो ये रोटियाँ फट नहीं रही थी। तो और ये देखिए इतने बड़े बेल ली हूँ मैं, उसके बाद भी मैं इसे थोड़ा सा और भी बड़ा की थी, लेकिन रोटियाँ बिल्कुल नहीं फटी थी, बहुत ही सॉफ्ट बनी थी रोटी। और ये देखिए एक रोटी बन गई है, एक रोटी बन गई है। और इसी तरह से हम सारी रोटियाँ बना लेंगे। तो मैं आपको यहाँ पे दो रोटी बेल के दिखा रही हूँ। ये देखिए दो रोटी बेल ली हूँ मैं यहाँ पे। तो चलिए अब हम इसे सेक लेते हैं। तो मैं यहाँ पे तवा रख दी हूँ गर्म होने के लिए, और तवा गर्म हो जाए उसके बाद हम रोटी बारी बारी से सेक लेंगे। और इसे, इस रोटी को सेकने में नॉर्मल जो हम गेहूँ के आटे से रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। और रोटी एक साइड से सेक जाए तो उसके बाद हम दूसरे साइड से भी पलट के सेक लेंगे। और इसे पलट के फिर से हम रोटी को फुला लेंगे। तो आप चाहें तो गैस पे भी फुला सकते हैं, लेकिन मैं इसे तवे पे ही एक कपड़े की सहायता से फुला ले रही हूँ दबाते हुए। और ये देखिए रोटी बिल्कुल फूल गई है अच्छे से। और आप चाहें तो इसे ऐसे भी निकाल सकते हैं या फिर घी बटर कुछ भी लगा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लगा रही हूँ घी। और सच में ये रोटी बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनी थी, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए एक रोटी बन गई है, तो मैं दूसरी रोटी भी बना ले रही हूँ। और जब तक दूसरी रोटी बन रही है तब तक आप मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आप लोगों को चावल के आटे की रोटी और आलू मटर की सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी। और ये देखिए अब हमारी दूसरी रोटी भी सिक गई है, तो हम इसे पलट के और इसे भी अच्छे से फुला लेंगे। ये देखिए सारी रोटियाँ बन के तैयार हो गई हैं और ये देखिए कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है रोटी। तो चलिए गर्मा गर्म चावल के आटे की रोटी और आलू मटर की सब्जी सर्व करते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे अच्छे से वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।